जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आप सबका। देखिए आज की क्लास में हम देखने वाले हैं, क्योंकि कल जो डी, Digital sum की जो क्लास हुई थी उसमें मैंने आपको ये बताया था कि जो Digital sum हमारा प्लस में कैसे काम करता है, मल्टीप्लाइकेशन में कैसे करता है और माइनस में कैसे काम करता है। ठीक है, आज हम देखने वाले हैं कि जो Digital sum है वो हमारा डिवीजन में कैसे काम करता है। ठीक है, अब बात को बहुत ध्यान से देखिए दोस्तों। ठीक है, अब यहाँ देखिए आप लोग, जैसे मैंने कहा कि कल हमने एक चीज़ देखी थी कि 250 का अगर मुझे 20 परसेंट निकालना हो तो मैं ये कहूँगा आपसे कि इसका वैल्यू हो जाता है 50, 50 का डीएस कितना होता है जी, 5 होता है। ठीक है, और इसका डीएस देखो दो और जीरो कितना हो गया, दो हो गया, पाँच और दो कितना हो गया, सात, सात दूने कितना हो गया, चौदह, चौदह का मतलब हो गया फाइव। ठीक है दोस्तों, इसका यहाँ ये मतलब हुआ कि परसेंटेज का डीएस पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, परसेंटेज का डीएस पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। अब क्यों नहीं पड़ता, इसका कारण क्या है, ये कारण देखिए। अब अब कारण ये है यहाँ पे कि इसको देखिए आप, जब तक हमारा हर में जो डीएस है हंड्रेड, हंड्रेड का डीएस कितना होता है वन, यानी कि जब तक डीएस हमारा वन है नीचे, बात समझे कि नहीं, यानी कि हर में डीएस वन है तब तक हमारे न्यूमरेटर का जो डीएस होगा, जो अंश का जो डीएस होगा, उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। क्लियर है दोस्तों। अब बात ये आती है कि चलो अगर मैं कहूँ कि भाई नीचे एक है, नीचे एक है, तो इसका तो मतलब ये है कि भाई एक तो मुझे चाहिए, इससे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं। अगर नीचे दो है, अगर नीचे कितना है जी, दो है, तो दो है तो मैं यहाँ किससे मल्टीप्लाई करूंगा, पाँच से, यहाँ भी किससे मल्टीप्लाई करूंगा, पाँच से। देखो ये पाँच दूने दस हो जाएगा, कितना हो जाएगा, पाँच दूने दस, दस का मतलब हो जाएगा एक, तो नीचे एक हो जाएगा। ठीक है, तीन है। अब दोस्तों एक चीज देखिए, तीन की आप किसी भी संख्या में मल्टीप्लाई करो, किसी भी संख्या में मल्टीप्लाई करो तीन की, ठीक है, या तो आपको एक काम करने का करना पड़ेगा कि ऊपर से नीचे, जैसे मान के ऊपर से नीचे तीन को काटना पड़ेगा। जैसे मैं कहूँ पचहत्तर है, मैं छह कर दिया नीचे, अब देखो छह में क्या आ रहा है, तीन आता है, छह में क्या आता है, तीन आता है। इसका मतलब है कि आपको पहले वो तीन निकालना पड़ेगा, तीन निकाल दिया वहां से तो पच्चीस आ गया, ये दो आ गया। अब मैं इसमें डीएस लगा पाऊंगा। ठीक है, अगर मैं तीन को नहीं निकाल पा रहा हूं तो आप तीन की किसी भी संख्या से मल्टीप्लाई करके देखो कि अगर तीन एक बार आ गया तो उसका डीएस कभी भी एक नहीं होगा, क्योंकि तीन का डिविजिबिलिटी रूल भी यही होता है कि एक संख्या तीन से तभी कटेगी जब उसके अंकों का योग वो तीन से डिवाइड हो जाए। बात समझे, तीन और नौ दोनों के साथ सेम रूल अप्लाई होता है, इसलिए मैं आपसे कहूंगा कि तीन और नौ इनको ऊपर से काटना पड़ेगा, अदरवाइज हम अगर नीचे तीन आ जाता है और नीचे नौ आ जाता है डीएस को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अब वही केस छह में आता है, छह में भी अगर मैं तीन को निकाल पाया तो मैं यहाँ डीएस अप्लाई कर पाऊंगा, अदरवाइज मैं डीएस अप्लाई नहीं कर पाऊंगा। फिर मैंने कल एक बात कही थी कि नीचे तीन, छः और नौ अगर आ जाता है और ये ऊपर से कट नहीं रहा तो फिर हमारा जो वैल्यू आएगा वो पॉइंटों में आएगा, वो लगभग में वैल्यू आएगा। और मैंने कल ये बताया था कि डीएस की ये विशेषता होती है, प्रॉपर्टी होती है कि अगर एक बार ये लगभग में वैल्यू आ गई, यानी कि निकट मान अगर हमारा आता है तो निकट मान के लिए डीएस वैलिड नहीं होता है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए चार है, चार का मतलब है कि मैं यहाँ किससे मल्टीप्लाई करूंगा, सात से करूंगा, यहाँ भी सात से करूंगा। देखो सात चौके अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस का मतलब कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। पांच है तो दो से करूंगा, देखिए पांच है तो दो से करेंगे, सात है तो चार से करेंगे, आठ है तो आठ की आठ से मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर नीचे, ठीक है। अब देखो मैंने ये सारी बातें यहाँ लिखी भी है, यदि हर में दो तथा पांच है तो क्रम से पांच तथा दो की गुणा कर लेंगे। अब इनको याद रखने का दोस्तों तरीका क्या है, इनको याद रखने का तरीका ये होता है, बात को जरा समझना, आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले सकते हैं, ठीक है। मैं थोड़ा इधर हो जाता हूँ, चलिए देखिए, अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है, ये सेवन है, ये एट है, ये नाइन है, ठीक है। अब मैं ऐसे याद रखूंगा वन बाई वन, एक का भाई एक, दो बटे पाँच, पाँच का भाई दो, नीचे पाँच आता है तो दो, नीचे दो आता है तो पाँच, सात का भाई चार और आठ का भाई आठ। आप इसको इन चीज़ों को याद रखें बस एक बार, ठीक है। और ये एक ही बार में तैयार हो जाती है, एक बार देखने से ही आपकी तैयार हो जाएगी, ठीक है। चलिए दोस्तों अब आते हैं हम अपने क्वेश्चनों पर, यानी कि बस आपको ये ध्यान रखना है कि अगर तीन आ जाता है, छः आ जाता है और नौ आ जाता है, अगर ऊपर से ये कट गया हमारा तो हम डीएस अप्लाई कर पाएंगे, अगर इसको हम नहीं काट पाते तो ये डीएस हमारा अप्लाई नहीं होगा। और आप एक चीज़ देखिए कि निकट मान, निकट मान का मतलब क्या होता है, अप्रोक्सीमेशन। अप्रोक्सीमेशन का मतलब है कि आप सौ क्वेश्चन उठाइए, सौ क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन मिलेंगे आपको, दो या तीन क्वेश्चन बस, मैक्सिमम टू मैक्सिमम इतने मिलेंगे, ठीक है। अब आगे देखिए, पहला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए गौर से देखिए, ये हो जाएगा तीन और एक चार, ठीक है, तीन और एक चार इंटू छः और दो आठ, और ये है इंटू में एक्स इज इक्वल टू, यहाँ देखिए आठ एक नौ नौ और ये छः दो आठ, इसका भी डीएस कितना आ गया, आठ आ गया। मैं कहूँगा जी आठ चौके बत्तीस, ठीक है, मैं यहाँ थोड़ा नीचे ले लेता हूँ, ठीक है, आठ चौके बत्तीस into x is equal to कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। मैं कहूँगा जी फाइव इंटू एक्स, क्योंकि देखो तीन दो कितना हो जाएगा पाँच, इज इक्वल टू कितना हो जाएगा आठ। अब एक्स का जो वैल्यू है वो कितना हो जाएगा एट बाई फाइव। और मैंने कहा था कि नीचे अगर पाँच आ गया तो पाँच का भाई कौन है, दो, तो मैं यहाँ दो से मल्टीप्लाई करूंगा, यहाँ भी दो से मल्टीप्लाई करूंगा, तो आठ दूनी कितना हो जाएगा सोलह, यानी कि छः और एक सात। अब सात देखता हूँ डीएस किसका है, पाँच और छः इसका तो नहीं है, चार और एक पाँच इसका भी नहीं है, छः और एक सात इसका है, आठ एक नौ इसका भी नहीं है, यानी कि ये मेरा आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, अगला जो क्वेश्चन है वो ये है आपका, बहुत ध्यान से देखना।
देखिए 53 परसेंट ऑफ 120 और 25 परसेंट ऑफ 862, तो यहाँ पे x का वो मान के चलो कितना है भाई, 500 परसेंट है। क्लियर है दोस्तों। अब यहाँ ध्यान से समझना एक चीज़, मैंने कहा जी पाँच और तीन कितना हो जाएगा, ये आठ इंटू दो और एक कितना हो जाएगा तीन, प्लस पाँच और दो हो जाएगा सात इंटू, अब देखिए आठ दो दस और छः कितना हो जाएगा सोलह, यानी कि सात इज इक्वल टू यहाँ पे हम लिख लेते हैं एक्स और ये इसका डी एस आ जाएगा फाइव। ठीक है दोस्तों, कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट में लिख के भेजिए, मैं उसी के ऊपर आपकी वीडियो बना दूंगा, आपके डाउट जो भी होंगे उसके ऊपर मैं एक वीडियो बना दूंगा। ठीक है, अब देखिए मैंने कहा जी आठ थी कितना हो जाएगा, ये चौबीस हो जाएगा। एक चीज़ बताता हूँ दोस्तों, देखो मैं तो समझाने के लिए लगातार लिखता जा रहा हूँ, इसमें आपको लिखना बहुत कम है। जैसे मैंने कहा भाई आठ थी चौबीस, चौबीस का मतलब कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। देखो चौबीस का मतलब कितना हो गया, छः, डायरेक्ट लिखिए आप, प्लस सात सत्ते उनचास, उनचास यानी कि फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का मतलब हो जाएगा नौ और चार तेरह, तेरह का मतलब हो जाएगा चार, इज इक्वल टू हो जाएगा एक्स इंटू फाइव। अब मैं कहूँगा छः चार दस, दस का मतलब हो गया एक और ये हो जाएगा एक्स इंटू फाइव। अब यहाँ से अगर मैं एक्स का वैल्यू निकालता हूँ तो ये हो जाएगा वन बाई फाइव। देखो पाँच इधर आ जाएगा और पाँच का भाई कौन है जी, दो है। अब जैसे ही मैंने दो से मल्टीप्लाई करी तो आप नीचे वाले को भूल जाओ, नीचे वाले की हमें जरूरत ही खत्म हो गई। अब दो देखते हैं कि दो कहाँ मिलेगा मुझे। मैं कहता हूँ नौ पाँच दो सात, ये सात आ गया, पाँच पाँच दस और ये आ गया हमारा दो, ये आ गया जी दो। ठीक है, यानी कि ये मेरा आंसर हो सकता है छः तीन नौ और आठ छः चौदह, मतलब ये कितना मिला मुझे, पाँच मिला, ये हो जाएगा आठ और आठ कितना हो जाएगा सोलह, सोलह नौ पच्चीस और तीन कितना हो जाएगा अट्ठाईस, अट्ठाईस का मतलब हो जाएगा एक। ये मेरा आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, आप समझ पा रहे हो। मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। देखिए पाँच और तीन आठ, दो और एक तीन, क्लियर है दोस्तों, प्लस पाँच और दो सात, और इसका जब हमने डीएस करा तो ये कितना आ जाएगा, ये भी हमारा सेवन आ जाएगा। ठीक है, देखिए छः दो आठ, आठ आठ सोलह, सोलह का मतलब हो गया सात। अब आठ तीन चौबीस, चौबीस का मतलब हो गया छः, सात सत्तर उनचास, उनचास का मतलब हो गया चार, छः चार दस, दस का मतलब हो गया एक और एक्स इंटू फाइव। क्लियर है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, आगे देखिए, अब देखिए ये क्वेश्चन है हमारे पास। ठीक है, अब मैंने यहाँ कहा देखो पाँच और चार नौ, नीचे का डीएस कितना मिला, एक मिला, और एक ही तो हमें चाहिए, इससे बढ़िया तो कुछ बात ही नहीं है। तो मैं कहूँगा पाँच चार नौ बचा तीन, अब तीन जिसका डीएस होगा वही मेरा आंसर हो जाएगा। अब मैं देखता हूँ तीन कहाँ मिलेगा मुझे, सात तीन दस और एक हो जाएगा ग्यारह, यानी कि दो। अब मैं कहूँ सात दो नौ और तीन कितना हो जाएगा, बारह का मतलब हो जाएगा तीन। अब ये हो जाएगा सात तीन दस और तीन कितना हो जाएगा तेरह का मतलब हो जाएगा चार, सात पाँच बारह, बारह तीन कितना हो जाएगा जी पंद्रह, पंद्रह का मतलब हो जाएगा छः। ये आंसर नहीं, ये आंसर नहीं, ये आंसर नहीं, ये मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, मैं एक बार और रिपीट कर देता हूँ, ध्यान से देखिए।
मैंने कहा जी पाँच और चार नौ बचा एक, एक नीचे का डीएस हो गया क्योंकि नौ को मैंने जीरो मान लिया। जीरो इसलिए मान लिया क्योंकि कल की क्लास आप देखिए एक बार, ठीक है, अगर आपने नहीं देखी है तो मैंने कल की क्लास में बताया था पाँच और नौ इनका जोड़ क्या होता है, जीरो की तरह ट्रीट करता है। तो एक बचा एक ही मुझे चाहिए था, अभी हो जाएगा आपका पाँच चार नौ, नौ ये भी गया, ये जीरो हो गया, ये तीन हो गया। क्लियर है दोस्तों? अब मैं कहूँगा आपसे कि भाई जिसका भी डीएस तीन होगा वही मेरा आंसर होगा। तीन किसका है, बी का है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए दोस्तों, अब ये क्वेश्चन देखिए, ठीक है, अब इसको <coughs> मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। सात पाँच बारह, बारह का मतलब हो गया तीन, और जब तीन का स्क्वायर करेंगे तो तीन तीन नौ माइनस छः पाँच ग्यारह, मैंने कहा था पॉइंट का डेसिमल का डीएस पे कोई फर्क नहीं पड़ता। छः पाँच ग्यारह, ग्यारह का मतलब हो गया दो, ऊपर वाले का देखते हैं, सात पाँच बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह का मतलब हो गया छः, ठीक है। और एक चीज़ बताता हूँ दोस्तों, छः में क्या आ रहा है मेरा, तीन आ रहा है, गौर से सुनो, छः में क्या आ रहा है, तीन आ रहा है। छः का क्यूब करेंगे तो तीन का भी क्यूब होगा, यानी कि तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस का डीएस कितना होता है नौ, और मैं कहता हूँ एक बार नौ आ गया तो वो डीएस कितना हो जाता है, उसका मल्टीपल जितना भी होगा, जो भी एक बार नौ आ गया, अगर एक बार आपके डीएस में नौ घुस गया तो इसका सीधा सा मतलब है कि उसके जितने भी मल्टीपल बनेंगे उन सब का डीएस कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो मैं कहूँगा जी इस पूरे का जो डीएस है वो कितना आ गया जी, नौ आ गया। क्लियर है दोस्तों? नौ को हम क्या लिख सकते हैं, जीरो भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, और ये हो जाएगा प्लस वन। अब आगे देखते हैं, वन अपॉन नौ में से दो गए सात, चार से यहाँ गुना करें कि चार से यहाँ गुना कर दी मैंने, इसको भूल जाओ, यानी कि मेरा जो डीएस होगा, मेरे आंसर का जो डीएस होगा वो कितना होगा, चार होगा। अब यहाँ देख लेते हैं चार किसका है, सात पाँच बारह और दो चौदह, ये पाँच है। यहाँ देख लेते हैं सात पाँच बारह, बारह चार सोलह, सोलह का मतलब हो गया सेवन। अब देखो ये नौ, इसको ऐसे भी लिख सकते हो आप, nine into one by five, अब मतलब नहीं है, नौ का मल्टीपल है। क्लियर है दोस्तों? अब यहाँ देख लिए, देख लीजिए, या आप इसको ऐसे भी कर सकते हो कि ये nine into one upon five हो गया, अब दो से यहाँ गुना करो, दो से यहाँ गुना करो, ठीक है। तो मैं कहूँगा जी पाँच दूने दस, नीचे एक हो जाएगा नौ, नौ दूने अट्ठारह, नौ का जो मल्टीपल होगा उसका नौ ही आ जाएगा। आठ पाँच तेरह, तेरह का मतलब हो जाएगा चार, ये मेरा आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों? मैं एक बार रिपीट करता हूँ, सात पाँच बारह, बारह का मतलब हो जाएगा तीन, तीन तीन नौ, फिर छः पाँच ग्यारह, ग्यारह का मतलब हो जाएगा एक और एक दो, ठीक है। तो नौ में से दो गए, कितने बचे, सात बचे, और जीरो प्लस वन, देखिए ये कितना हो जाएगा, सात पाँच बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह में क्या आ गया, तीन आ गया। तीन का जब हम क्यूब करेंगे तो तीन तीन नौ हो जाएगा, और नौ एक बार आ गया तो उसका मल्टीपल भी कितना होता है, नौ ही, उसका मल्टीपल का भी डीएस कितना होता है, नौ होता है, ठीक है दोस्तों। और नौ को हम फिर क्या मान सकते हैं, अगर आगे पीछे प्लस होता है तो उसको हम जीरो मान सकते हैं, ठीक है। अगर आगे पीछे क्या है, प्लस या माइनस है, तो हम नौ को क्या मान सकते हैं, जीरो। अब नौ में से दो गए सात, सात, अब सात का भाई कौन है, चार है, चार की यहाँ गुना करी, चार के यहाँ गुना करी। क्लियर है दोस्तों? यानी कि डीएस कितना बना, चार।
चार किसमें है? डी ऑप्शन में ये मेरा आंसर हो गया। आगे देखिए अगला सवाल। अब एक चीज मैंने कल आपसे दोस्तों एक चीज मैंने कही थी, मैंने ये कहा था कि जैसे कई बार ऐसा होगा कि मैं डीएस तो लगा रहा हूँ पर मेरा डीएस लगा लगा लगाऊंगा मैं तो उससे भी कम टाइम में मेरा आंसर आ जाएगा, यानी कि डीएस लगाने की कभी कभी जरूरत ही नहीं पड़ेगी हमें, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि मैंने डीएस सीख लिया तो मैं बस डीएस लगाए जा रहा हूँ लगाए जा रहा हूँ, ठीक है भाई। अब बात को बहुत ध्यान से समझना। देखो जब मैं इस संख्या को इससे भाग दूंगा, ठीक है, तो यहाँ एक संख्या आएगी। अब मैं कह रहा हूं कि इसका जो पहला अंक होगा उसकी इसके साथ आप अगर मल्टीप्लाई करें तो आपको क्या मिलना चाहिए, देखो आठ अठे चौंसठ, यानी कि आपको मिलना चाहिए चार, आपको मिलना चाहिए चार, क्योंकि इसका यूनिट प्लेस कितना हो गया आठ अठे चौंसठ यानी कि चार। बहुत ध्यान से देखिए, इस पूरे को इससे डिवाइड करेंगे तो एक आंसर मिलेगा, यानी कि अगर मैं इसकी इससे गुणा करूंगा तो मुझे ये मिलना चाहिए। ये का मतलब है कि उसका जो पहला अंक होगा उससे गुणा करें तो इसका यूनिट प्लेस कितना है चार, वो आ जाना चाहिए। अब यहाँ क्या रखूं मैं, क्या दो रखने से आ जाएगा, दो दूने चार, हाँ जी आ जाएगा। पांच रखने से आ जाए आएगा क्या, देखिए पांच, पांच दूने दस। बहुत ध्यान से देखिए, अगर मैं यहाँ पांच रखता हूँ तो पांच दूने दस जीरो आएगा, चार रखते हैं तो चार दूने आठ, आठ आएगा, तीन रखते हैं अगर यहाँ पे ये तीन, अगर पहला अंक तीन रखते हैं तो तीन दूने छह आएगा, चार नहीं आएगा, यानी कि ये मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसको आपको Digital sum से भी एक बार बताता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखिए। देखिए दोस्तों ये आ गया मेरा, अगर मुझे इसका Digital sum करना है, बहुत ध्यान से देखिए, पाँच चार नौ और नौ, यहाँ बचा दो, दो का भाई कौन है, पाँच है, पाँच की यहाँ हमने मल्टीप्लाई करी, इसको आप भूल जाओ, अब इसकी कहानी खत्म हो गई, ठीक है। अब यहाँ आते हैं आठ चार बारह, बारह का मतलब हो गया तीन। अब मैं कहूँगा जी पाँच और तीन आठ और आठ कितना हो जाएगा सोलह, यानी कि सात, सात तीन इक्कीस, इक्कीस का मतलब हो गया तीन, और तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह का मतलब हो गया छः। अब छः डी एस किसका ये देख लेता हूँ मैं, तीन और एक चार और दो कितना आ जाएगा छः, इसका छः है। यहाँ देख लेते हैं पाँच तीन आठ एक नौ, इसका देख लेते हैं चार तीन सात एक आठ, और इसका देख लेते हैं तीन तीन छः एक सात, छः किसका है जी एक है, ये मेरा आंसर हो गया। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन हमारा है जो आपका मेरे ख्याल से सीजीएल मेंस 2017-18 का क्वेश्चन है दोस्तों ये, और यहाँ पे अप टू एट टर्म्स है, अप टू एट टर्म्स। अब दोस्तों इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका है इसका, देखिए बच्चा इसको ऐसे भी कर सकता है, जैसे ये आप एक जीरो यहाँ लगाए ये पॉइंट हट जाएगा, तो इसका मतलब ये कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव आ जाएगा, ठीक है। फिर इसका देखो ये पॉइंट एक स्थान लेफ्ट साइड में गया हुआ है इसकी अपेक्षा, तो मैं यहाँ लिखूंगा कि इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा। फिर अगला देखिए उसका वैल्यू कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा, इसका वैल्यू कितना है इतना। अब बस यहाँ से आपको थोड़ा दिमाग लगाना है। देखो बच्चे एग्जाम में दो तरह के स्टूडेंट बैठते हैं। पहले ये होता है कि जो थोड़ा सा दिमाग लगाया जिसने, ठीक है, वो क्या करेगा, वो ये करेगा कि इसके देखो मैंने यहाँ सिर्फ एक ही चीज़ देखी कि देखो ये 27 है, ये 77 है, 25 है और ये 55 है। पहला यूनिट प्लेस सबका सेम है, सबका सेम है, लेकिन पॉइंट के बाद के जो दो डिजिट है वे सबके अलग है। तो पहले तो आप ये हो सकता है कि पॉइंट के बाद के दो अंकों पे काम कर लें, ठीक है दोस्तों। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप एक काम कर सकते हैं कि बात को बहुत ध्यान से समझने समझना जरा। मैंने कहा एक बच्चा तो ऐसा है कि बाद के दो अंकों पे काम कर लेगा और एक बच्चा ऐसा है कि जो अगर इस पे काम नहीं करता तो वो क्या लगा देगा, इसमें डीएस लगा देगा, ठीक है। ध्यान से देखिए, मान के चलो ये पाँच हो गया। अब मैंने आगे की संख्या क्यों नहीं लिखी दोस्तों, मुझे दो अंक चाहिए। दो अंक का मतलब हो गया कि अगर दो अंकों पे यहाँ जीरो आ गया तो आगे तो जीरो ही आता रहेगा, और जब जीरो आ गया तो वो अंकों पे प्रभाव नहीं डालेगा। अंकों पे प्रभाव कब तक पड़ेगा, जब तक आपका कोई अंक आता है, ठीक है। और मुझे दो अंक चाहिए, दो का मतलब है यहाँ दो जीरो आ गई, आगे तीसरे पे भी जीरो आएगी, चौथे पे भी जीरो आएगी। तो मैं क्या करूंगा कि भाई ये दो जीरो आ गई, दो जीरो का मतलब है कि इस वाली संख्या के बाद, इस वाली संख्या के बाद, इससे या इस वाली से बाद जो भी संख्या आएंगी उसका मेरे पहले दो अंकों पे पॉइंट के बाद कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसका मतलब हो जाएगा पाँच और दो सात और पाँच और दो सात। मैं देखूंगा सेवेंटी सेवन पॉइंट कहाँ पे है, यहाँ पे है, ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। एक तरीका तो ये हुआ मेरे पास। अब दूसरा तरीका क्या है, ठीक है, वो देखिए आप लोग, दूसरा तरीका क्या है हमारा, ठीक है। अब दूसरे तरीके की अगर मैं बात करूं, इसको मैं रफ कर देता हूं। देखिए ये अप टू एट टर्म्स है, अप टू एट टर्म्स, ठीक है। देखिए नीचे चार है तो मैं यहाँ क्या करूंगा, सात की मल्टीप्लाई, सात के नीचे सात के ऊपर, कितनी बार है, आठ बार है। नीचे की कहानी खत्म होती चली जाएगी, ऊपर सात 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 आएगा, ठीक है। बीच में प्लस का निशान कितनी बार आएगा, आठ बार, सात अट्ठे छप्पन। अब छप्पन का मतलब हो जाएगा ग्यारह और ग्यारह का मतलब हो जाएगा दो। अब दो देख लेते हैं कहाँ पे है, नौ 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 नौ, ये पाँच हो गया। अब यहाँ देख लेते हैं, तीन तीन छः एक सात, सात छः के बयालीस, बयालीस और दो हो जाएगा चवालीस और ये हो जाएगा उनचास, उनचास का मतलब हो जाएगा फोर्टी नाइन, सॉरी एक बार मैं दोबारा से देख लेता हूँ, तीन तीन छः एक सात, सात सत्ते उनचास आएगा, सॉरी, ठीक है ना, सात सत्ते उनचास, उनचास और पाँच ये हो गया और दो हो गया, उनचास और सात कितना हो जाएगा दोस्तों, छप्पन। छप्पन का मतलब हो जाएगा छः पाँच ग्यारह, ग्यारह का मतलब हो जाएगा एक एक दो, ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर आप इनको चेक करना चाहें तो इनको भी चेक कर सकते हैं। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ पंजे चालीस, पाँच पैंतालीस, पैंतालीस चार हो गया उनचास, उनचास का मतलब हो जाए फोर्टी नाइन का मतलब होगा नौ चार तेरह, तेरह का मतलब हो जाएगा चार, ठीक है। यहाँ आ जाए, अब मैं यहाँ कहता हूँ जी पाँच कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस। अब दो कितनी बार है, एक दो तीन चार, चार बार है।
यानी कि कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, पच्चीस और आठ हो जाएगा तैंतीस, तैंतीस का मतलब हो जाएगा छः, यानी कि ये भी मेरा आंसर नहीं है। क्लियर है दोस्तों, ये मेरा आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला सवाल देखिए। अब मैंने कहा कि जी ये है x की पावर आठ माइनस वन अपॉन x की पावर फोर प्लस वन, ठीक है दोस्तों। अब देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे एक वर्गांतर का नियम होता है, जैसे x square minus y square को हम क्या लिखते हैं, एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस वाई ये लिखते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पावर दो है तो यहाँ पावर देखो आधी हो जाती है, यानी कि एक हो जाती है, ठीक है। तो मैं यहाँ आपसे एक चीज़ कहूँगा कि अगर मान के चलो यहाँ पे x की पावर फोर माइनस वाई की पावर फोर हो तो मैं क्या लिखूंगा, x square minus y square और x square plus y square, ठीक है। तो यानी कि जो पावर है वो आधी हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ देखिए आगे, देखिए ये x की पावर आठ है, ये माइनस वन है, ये x की पावर फोर है, ये प्लस वन है। आप देखिए x का वैल्यू दो है और y का वैल्यू नौ है। अगर आप x का वैल्यू कितना है दो, दो की पावर आठ करोगे, चलो वो तो संभव है भी, अगर नौ की पावर चार करोगे तो आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा इसमें, ठीक है। तो पहले इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं हम। तो x की पावर आठ माइनस वन है और नीचे देखो ये प्लस है, तो इसका मतलब है कि हो जाएगा x की power four minus one, x की पावर फोर प्लस वन, और अपॉन की अगर मैं बात करूँ तो नीचे आ जाएगा x की पावर फोर प्लस वन, ठीक है। ये कट जाएगा, क्या बचेगा, x की पावर फोर माइनस वन। अब x की जगह अगर मैं यहाँ पे दो रखता हूँ, x की जगह क्या रखता हूँ दो, तो दो दूने चार, चार दूने आठ, आठ दूने सोलह, सोलह में से एक गया पंद्रह, पंद्रह का मतलब होगा छः, क्लियर है, पंद्रह का मतलब होगा छः। अब यहाँ पे भी लगा देते हैं इसको, y की power four minus one upon y square plus one. अब यहाँ बचेगा हमारा कितना, देखो ये प्लस वाला है तो ये बचेगा y स्क्वायर माइनस वन बच जाएगा। y का मतलब हो जाएगा नौ नौ इक्यासी, इक्यासी, इक्यासी का मतलब कितना हो जाएगा भाई, इक्यासी में से एक और घटा दो कितना बचेगा अस्सी, अस्सी का डीएस कितना हो गया जी आठ हो गया। हमें सोल्व क्या करना है, देखो सीजीएल मेंस 2017 का सवाल है, हमें निकालना है a square plus two a b और प्लस ये रहा देखो a b square plus a b square. अब ए स्क्वायर करते हैं तो ए है छः छः के छत्तीस, अब छत्तीस का मतलब कितना हो गया यहाँ पे नौ, छः तीन नौ, नौ को क्या मान सकता हूँ जीरो, क्योंकि आगे प्लस का निशान है, plus two a b, two two a कितना है यहाँ पे देखो छः, बी कितना है जी आठ, मैं कहूँगा जी आठ छः के छः दूने बारह, बारह अट्ठे कितना हो जाएगा छियानवे, छियानवे में ध्यान से समझना प्लस छियानवे, छियानवे में एक नौ आ रहा है, नौ को जीरो मान लेंगे ये छः हो जाएगा, प्लस ए, ए कितना है यहाँ पे ये रहा जी, ए है हमारा छः प्लस छः गुणा बी स्क्वायर अठे अठे कितना हो जाएगा चौंसठ, छः चार कितना हो गया दस, दस का मतलब हो गया एक छः कम छः, अब छः छः कितना हो गया बारह, बारह का मतलब हो गया तीन, तीन जिसका भी डीएस होगा वो मेरा आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। देख लेते हैं एक बार, नौ आठ एक नौ पाँच दो सात, ये तो नहीं है, नौ, और मैं कहूँगा जी यहाँ पे आठ और दो दस और छः कितना हो जाएगा सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, इक्कीस का मतलब हो गया तीन, ठीक है। अब यहाँ देखिए जी नौ, अब मैं कहूँगा पाँच चार नौ, ये चार आ जाएगा, अभी आ जाएगा नौ पाँच चार नौ सात छः तेरह, ये चार आ जाएगा, ये मेरा आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों, ठीक है। आप एक बार स्क्रीनशॉट लेके आराम से उसको आराम से एक बार तसल्ली से वीडियो को पीछे ले जाके थोड़ा सा पॉज करके आराम से एक बार क्वेश्चन को तसल्ली से देखिए, ठीक है। अब देखिए एक बार, अब देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन हमारा अंग्रेजी में लिखा हुआ है, ठीक है। बस मैंने ये क्वेश्चन इसलिए भी लिखा है ताकि मैं आपको ये बता सकूं, कल भी मैंने बताया था कि डीएस की रेंज जो है वो खाली ये नहीं कि हमने दो चार सवाल कर लिया, डीएस की रेंज इतनी है कि आप सोच भी नहीं पाओगे, ठीक है। ये हमारा कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन है, हालांकि क्वेश्चन है इंग्लिश में, ठीक है। मैं हिंदी में एक बार इसको बता देता हूँ, हिंदी में क्वेश्चन क्या है। देखो सोलह हज़ार रुपये को नौ महीने के लिए, सोलह हज़ार रुपये को नौ महीने के लिए twenty percent per annum interest being compounded quarterly is, यानी कि हमने नौ महीने के लिए बीस हज़ार रुपये लगाए हैं, सॉरी नौ महीने के लिए सोलह हज़ार रुपये लगाए हैं बीस परसेंट वार्षिक दर पे, और दर कैसी है, ये चक्रवृद्धि है, कंपाउंड है। क्लियर है दोस्तों। अब यहाँ आप एक चीज समझे जरा, ये बीस परसेंट जो ब्याज आ रहा है मेरा, ये है बारह महीने के लिए, बारह महीने के लिए। तो यहाँ पे है नौ महीने का निकालना है हमें, नौ महीने का। देखिए नौ महीने का, नौ महीने का मतलब हुआ कि जो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो तीन महीने के लिए, यानी कि नौ महीने का मतलब हो जाएगा, देखो तीन महीने, तीन महीने, तीन महीने, यानी कि तीन बार लगाना पड़ेगा मुझे तीन तीन महीने का। तो मैं कहता हूँ कि जी इसमें अगर मैं देखूँ ये ट्वेंटी परसेंट है तो तीन महीने के लिए जो दर बनेगी वो कितनी बनेगी मेरी, पाँच परसेंट बनेगी। कितनी बनेगी दोस्तों, पाँच परसेंट बनेगी। बहुत ध्यान से समझना, कितनी बनेगी, पाँच परसेंट बनेगी। अब एक चीज देखिए, पाँच परसेंट दर है मेरी सोलह हजार रुपये है। हम जानते हैं कि जो अमाउंट है, जो मिश्रधन है वो कितना हो जाएगा सोलह हजार, और देखो दर कितनी है पाँच परसेंट, पाँच का मतलब हो गया एक बटा बीस, एक बटे बीस का मतलब हो जाएगा कि अगर बीस रुपया है मेरा तो एक रुपया ब्याज मिलेगा तो कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। लेकिन हम मेरे पास तीन तिमाही है, तीन तिमाही, तीन क्वार्टर है, तीन तीन महीने के, तो मैं कहूँगा कि पावर कितनी आ जाएगी, तीन आ जाएगी। दोस्तों यहाँ देखिए इसमें दो और एक तीन आ गया, और तीन की जब तीन बार मल्टीप्लाई होगी तो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन का मतलब हो जाएगा सात दो नौ, तो इसका मतलब हो जाएगा जो हमारा अमाउंट है उसका मिश्रधन कितना आ गया, नौ आ गया। कितना आ गया, नौ। लेकिन आप एक चीज देखिए, ये मिश्रधन है, क्या है ये हमारा नौ मिश्रधन है, जो डीएस आया है मिश्रधन का वो कितना है, नौ है। पर हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है इसमें देखिए सीआई, हमें निकालना है सीआई यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज। इसका सीधा सा मतलब ये होगा कि हमें निकालना है सीआई, यानी कि उसमें से मुझे क्या घटाना पड़ेगा, प्रिंसिपल अमाउंट। देखो मिश्र धन में से जब हम प्रिंसिपल घटाएंगे तभी तो हमारा ब्याज निकलेगा। तो अगर मैं इसमें से सात को माइनस कर दूं तो क्या बचा दो, ये दो क्या होगा मेरा सीआई होगा, दो मेरा सीआई होगा। दो कहाँ पे है देखो पाँच चार नौ, ये तो नहीं है, अब पाँच चार नौ और ये चार, इसका डीएस कितना है चार, ये भी नहीं है, पाँच चार नौ, ये देखो दो मेरा यहाँ पे आ रहा है डीएस, दो मेरा यहाँ पे आ रहा है, यानी कि ये मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए आज वीडियो मैंने थोड़ा सा तेजी में बनाई है, तो आप एक बार अगर कोई भी दिक्कत है आप मुझे कमेंट कीजिए। बाकी आप इस वीडियो को पॉज करके या रिप्ले करके जैसे भी आपको देखें, आप थोड़ा तसल्ली में देखें। ठीक है, मिलते हैं अगली क्लास में दोस्तों।